Recession के बाद में कंस्ट्रक्शन का क्या होगा? यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है कि उनको प्लांट एंड डिजाइनिंग का भी काम करना है, जहाँ पे वो घर के अंदर प्लांट एंड डिजाइनिंग का काम करेंगे। क्या Recession के बाद ये चीज़ सही रहेगी या फिर नहीं रहेगी? मेरे हिसाब से जो मुझे लगता है, अभी लॉकडाउन चल रहा है, लोगों की इनकम खत्म हो गई है, मतलब पैसा आ नहीं रहा है, खर्चे हो रहे हैं। अगर मैं बिजनेसमैन की बात करके चलूँ, जो अगर घर के अंदर इंडोर प्लांट की डेकोरेशन कोई कराएगा तो वो अच्छा पैसा कमाता होगा। अगर वो टॉप मैनेजमेंट के अंदर अगर नौकरी कर रहा है तो अच्छी सैलरी कमाता होगा, तो उसकी सैलरी कट हुई होगी। घर पे बैठा होगा तो कुछ खर्चे भी हो रहे होंगे और काम भी कर रहा होगा घर पे बैठे बैठे। अगर बिजनेसमैन होगा तो एम्प्लॉयज़ की सैलरी वैलरी दे रहा होगा, तो लॉस तो हो ही रहा है। तो इस पूरे Recession के अंदर उनकी जेब से पैसा जा रहा है, पैसा आ नहीं रहा, तो उनकी जो सेविंग थी वो धीरे धीरे खत्म होती जाएगी। और Recession जैसे ही खत्म होगा उसके बाद ये फूक फूक के कदम रखेंगे, क्योंकि इनके पास इतना पैसा नहीं है और इनको अपनी सेविंग को रीस्टार्ट करना पड़ेगा। ऐसा आंकड़े निकल के आए थे कि 60% जो कंस्ट्रक्शन है, जो ईएमआई चल रही है घर के ऊपर, वो लोग डिफॉल्ट करेंगे। 60% डिफॉल्ट करने का मतलब है जितनी भी कंस्ट्रक्शन वाली साइट्स है वो सबकी सब खत्म हो जाएगी। इसके चक्कर में नई प्रॉपर्टीज भी नहीं बनेगी। और मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि रियल एस्टेट के अंदर बहुत बड़ा स्लम आने वाला है। तो अगर आपको प्रॉपर्टी खरीदनी है तो Recession के बाद में कुछ टाइम के बाद में मार्केट जब खुलेगी उसके 6-8 महीने के बाद आप देखोगे प्रॉपर्टी के रेट बहुत नीचे हो चुके होंगे। अगर आपको प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है तो उस टाइम के लिए बहुत अच्छा है। रही बात इनके क्वेश्चन की कि क्या हम प्लांट प्लांट का काम कर सकते हैं, मेरे हिसाब से उतना एफिशिएंट नहीं रहेगा। आप बाकी चीज़ों के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे सकते हो। करने को आप कोई भी काम कर सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा, पर आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।